बिस्मिल्ला रर्राह्मान रुरहीम, असलाम लेकूम एवीवन, वेलकम टू सत्वतन तलहाज चैनल, आज हम आपके साथ शेयर करने जारें बहुत ही मज़ेदार किसम की बिर्यानी की रेसिपी, हम बनाएंगे बॉनलेस चिकन तिका बिर्यानी, रेसिपी की तरफ बढ़ने से बार्बी की वे चिकन तिका बिर्यानी बनाने के लिए आपने लेना है 1.5 kg बॉनलेस चिकन, इसमें आपने टालनी है 5 टेबल्स्पून धाई, फिर धाई को आपने चिकन के अंदर अच्छे तरीके से मिक्स करें, आप धाई को बीट करने के बाद भी चिकन के अंदर वो बहुत अच्छा आएगा बियानी का अगर आपके पास कश्वीन डाल मिश नहीं है तो आप सिंपल डाल मिश प्लस फूट कलर डाले इसके बाद इसमें जाएगा वन टी स्पून नमक टू टी स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट अगर आपके पेस्ट नहीं है तो फिर जाला पाउडर वन टेबल स्पून लेमन जूज अगर लेमन जूज नहीं है तो आप दो चुटकी टाटर ही डाल सकते हैं अब डालने हैं इसमें दो टेबल स्पून ओयल के अब इन सारे इंग्रीटियंट्स को अच्छे तरिके से आपने चिकन के अंदर मिक्स कर देना है इसके टेश को इन्हांस करने के लिए बार्बी के फ्लेवर लाने के लिए हम इसको कोईले की दूनी देंगे उसके लिए आपने लेनी एक छोटी सी कटोरी और चिकन के बीच में रख देनी है उसके बाद गरम-गरम कोईले के उपर आपने डाल देने हैं कुछ कदरे ओल के जैसे ही कोईले के दुआ निकलने लग जाए तो फिर आपने इसको कवर कर देना है और इसको रख देना है तकरीबन 30 मिनट से लेकर एक घंटे तक खेलिए अगर आपको फोरी तोर पे पकाना है तो आप मेरिनेशन टाइम काम कर लें वरना आप एक घंटे तक मेरिनेट कर लें अब हम कर लेंगे प्याजों को ब्राउन उसके लेना है आपने दो से चार टेबल स्पून ओयल और उसमें डाल देनी है चार बड़े साइस की प्याजे अब प्याजों को उस टेम तक बगा लेंगे जब तक कि इनका कलर गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाथा आप प्याजों को फ्राई करने के लिए ज़्यादा ओयल कर सकते हैं ब्राउन प्याज का बहुत अच्छा टेश आता है बिरियानी के अंदर जब प्याज ब्राउन होजेगी तो हम इसको दो पार्ट में डिवाइट कर देंगे आदी ब्राउन प्याज को हम बचा लेंगे बात के लिए और आदी ब्राउन प्याज का हम पेस्ट बना देंगे पेश मनाने के लिए आपने आधी ब्राउन प्याज ले लेनी है और उसमें डाल देनी है दो टेबल स्पून धई आप धई को फेंट कर भी ले सकते हैं इसके बाद इसमें जाएंगे मसाले, दो टेबल स्पून धनिया पाउडर डालने आपने धन्या पाउडर के बाद इसमें जाएगा जीरा पाउडर वन टी स्पून हल्दी पाउडर जाएगा हाफ टी स्पून वन टी स्पून जाएगा लाल मिज पाउडर और वन टी स्पून ही जाएगा तिक्का पाउडर इसके बाद आपने ये सारे के सारे मिसाले अच्छे तरीके से प्याज में और धई में मिक्स कर देने हैं और एक पेस्ट त्यार कर लेने हैं पेस्ट बना कर आपने एक साइट पर रख देने हैं हमारा पेश तयार है और आपने भी ऐसे ही पेश तयार कर लेना है इसके बाद आपने एक देख्ची में पानी भर लेना है और उसमें डाल देनी है चार से पांच लॉंग दो बड़ी लाइची, एक तार चीनी का टुकड़ा एक टीज़पून जीरा दो तेज पाथ इसके बाद आपने इसके बाद दाल देना है एक टेबल स्पून लेमन जीज या फिर विनेगर लेमन जीज या सिर्का डालने से चावल जो होंगे वो खिले-खिले पकेंगे और अगर आपके नए चावल है और आपसे नहीं संबल दे तब भी सिर्का डालने से यही फायता होगा कि चावल संबल जाएंगे और खिले-खिले पकेंगे इसके बाद आपने इसके बाद दाल देने 2 टेबल स्पून ओयल बाद आपने नमक डाल देना है इसके पानी रेस्प या थाफ kg राइस की तो आपने उस हिसाब से नमक डालना है अगर आप ज़ादा चावल बखाएंगे तो आपने ज़ादा नमक डालना है इसमें जाएंगे अब दो बाद्याम के फूल जब पानी को उबाल आ जाए तो आपने इसके इंदर बिगोए हुए चावल डालने हैं चावलों को आप कम से कमादा घंटा ज़रूर बिगोए पानी को उबाल आ चुका है अब हम इसमें डाल देंगे हाफ के जी चावल अगर आप जदा चावल बढाना जा रहे हैं तो हर इंग्रीडियन्ट को इंग्रीज कर दें इसके बाद आपने चावलों के दर चमच लाना है और सारे इंग्रीडियन्स को चावलों में मिक्स कर देना है अब चावलों को 90% आपने कुक कर लेना है एक कहनी आपने जोड़ देनी है चावलों को 100% आपने कूक नहीं करना जब चावल 90% कूक हो जाएं तो फिर आपने इसमें से पानी निकाल देना है हमारे चावल बॉयल हो चुके हैं अब हम इन चावलों को पानी में से निकाल लेंगे आप जब चिकन पका रहे हो तब उसी के सावलों को भी बॉयल कर लेजे अब हमने जो चिकन मैरिनेट किया था उसको पका लेंगे उसके लिए लेना आपने दो टेबल स्पून ओयल उसमें डाल देने दो तेस पत्ते तीन हरी लाइची एक दारचीनी का टुकड़ा तीन से चार लॉंग और एक टेबल स्पून जिंजर गारलिक पेस्ट अब आपने जिंजर गारलिक पेस्ट का कच्चापन निकाल लेना है इसको दो मिनट के लिए आपने पका लेना है अगर आपको ज़रुत मेहसूस हो तो आप इसमें पानी आइट कर ले जिंजर गारलिक पेस्ट की जब स्मेलाना बंद हो चाहे तो आपने इसमें डाल देना है टमाटर हमने लिए एक बड़े साइस का टमाटर और इसमें डाल दिया है टमाटर को आप छोटा-छोटा भी कट कर सकते हैं और बड़े साइस में भी डाल सकते हैं टमाटर डालने के बाद आपने इसमें डाल देनी हरी मिर्चे तीन से पांच हरी मिर्चियों को आप कट करके डाल दें या फिर आप इनका पेस्ट बना के डाल दें हरी मिर्चों को टमाटरों के साब पका लेना है और इसको इतनी देर तक पकाना है जब तक कि जो टमाटर है वो गल ना जाए अच्छे तरीके से जब टमाटर गल जाएं तो फिर आपने इसको एक प्लेट में निका लेना है इसके बाद आपने एकड़ाई लेना है उसमें डालना है half cup oil और इसमें डाल देना है marinated chicken इसके बाद आपने 5-7 मिनट के लिए chicken को पका लेना है मसाले को आपने अच्छे तरीके से भून लेना है यानि के धरी और मसालों का कच्छा पान आपने खतम कर देना है जब chicken का मसाला खुश्कोना शुरू हो जाए और chicken oil छोना शुरू कर दे तो फिर आपने इसमें डाल देना है अपना brown onion का paste जो हमने पहले बनाया और side पे रख दिया था इस paste में हमने 1-2 नमक भी add किया था आप चाहें तो इसी के अंदर add कर लें या फिर पहले इसको डाल दें और chicken के साथ पका लें उसके बाद आप नमक को टेश्ट कर लें नमक अगर आपको कम लगे तो आप मज़ीद इसमें नमक add कर लें इस पेश को बढ़ने के लिए हमने मसाले भी डाले थे और इसमें धाई का इसमाल भी किया था इसलिए इसको भी हम 5 minute के लिए पका लेंगे ताकि इसके अंदर से जो धाई का अगचापन है और मसालों का अगचापन है वो अच्छे से निकल जाए इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा पानी ताकि मिसाले लगना जाएं इसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे अपने टमाटर का पेश जो हमने बना लिया था और साइट पे निकाल के रख दिया था उसके बाद टमाटरों के पेश को इसके अंदर अच्छे तरीके से आपने मिक्स कर देना अब हम इसके अंदर डाल देंगे आलू स्टेज के उपर आलू को मैंने हाफ कुक पहले ही कर दिया था आलू बिल्कुल ऑप्शनल है क्योंकि मुझे बियानी में आलू पसंद है इसलिए मैं आलू डाल रही हूँ अगर आप आलू नहीं डालना चाते हैं तो ना डालें और अगर आपने आलू डालने हैं तो आप पहले डालें चिकन के साथ ही ताकि आलू अच्छे तरीके से गल जाएं पांच से साथ मिनट के लिए आपने इसको अच्छे तरीके से पका लेना है अगर आपको जरुत मैसूस हो तो इसके पानी आइट कर लें और ढखकन ढखकर इसको पका लें जब तक की चिकन आलू अच्छे तरीके से गल नहीं जाते है और जो मसाले हैं उनका कच्छा पन निकल नहीं जाता चिकन हमारा अच्छे तरीके से त्यार हो चुका है अब कढ़ाई में से हम चिकन को निकाल लेंगे हम बना रहे हैं तेह वाली बिर्यानी तो हम बिर्यानी की अब तेह लगाएंगे उसके लिए हमने कढ़ाई में ओयल जो सालन का था उसको रहने दिया है उसके बाद इस पर डाल दी है चावल चाबलों का आपने तीन पोर्शन में डिवाइट कर देना है एक पोर्शन चाबलों का आपने पहले कड़ाई में डाल देना है उसके बाद चाबलों के उपर आपने स्प्रिंकल कर देना है येलो फूड कलर अब पानी में डाल की भी कलर एड़ कर सकते हैं फिर आपने इस पर डालना है चिकन ग्रेवी, आदर सालन आपने इस बारी डालना है और आदर सालन आपने अगली बारी डालना है उसके बाद जो ब्राउन प्यास हमने रख ली थी उसमें से आधी ब्राउन प्यास आपने भी डाल देनी है और आधी बाद में डाल देनी है ब्राउन प्यास डालने के बाद आपने इस पे डालने है पोदीने के पते और धनिया धनिया पोदीना डालने के बाद आपने फिर से इस पर बिर्यानी की एक तहर चड़ानी है जो आधे चावल बचे थे उसमें से आधे आपने अभी डाल देने और आधे बात के लिए बचा देने फिर चावलों के उपर आपने चिकन की ग्रेवी डाल देनी है और फिर उसके उपर ब्राउन प्यास डाल दिये और फिर इन दे एंड आपने इसके उपर डालने धनिया और पोदीना के पते और लास्ट में फिर से आपने टॉप पर डाल देने हैं चावल चावलों के उपर डालने हैं ब्राउन प्यास उसके बाद थोड़ा सा food color येलो food कर आपने स्प्रिंकल करना है और येलो food कर के बाद आपने इस पर टॉप पे डाल देना है धनिया और पोदीना आप देख सकते हैं कि हमारी बिजानी किस तरह से तैयार हो रही है ये color ये धनिया पोदीना सब कितने ही खुबसूरत लग रहे हैं अगर आप हमारी recipe को बिल्कुल ऐसे ही follow करेंगे तो आपकी बियानी भी ऐसे ही तैयार होगी अब चावलों को हम दम पे चड़ा देंगे उसके लिए पहले हम कड़ाई को cover करेंगे aluminum fold से उसके पास फिर ढखा ढख देंगे अब चावलों को आपने दम देना है साथ से 10 मिनट के लिए high flame पे उसके बाद 5 मिनट के लिए बिल्कुल low flame कर देनी आपने 15 मिनट हो चुके हैं अब चावलों को हम दम हटा देंगे इसे मिक्स नहीं कर देना आपके चावल ऐसे होने चाहिए कि एक मसाली का color हो डूसरा क्वசा लगाए और तीसरा व्याठी चौब सूरती इसी तरह से अगर सारे के सारे चावलों का एक ही कलर होगा तो बिर्यानी खुबसूरत नहीं लगती है हमारी बिर्यानी बहुत ही खुबसूरत भी है बहुत ही टेस्ट ही है आप हमारी बिर्यानी की रेसिपी जरूर ट्राइ कीजिएगा और आप हमारी रेसिपी ट्राइ करने के बाद अपना फीड़बैक कमेंट सेक्शन में जरूर दीजीगा और हमें बताइएगा कि आपकी बिर्यानी कैसी बनी अगर आपको हमारी बिर्यानी की रेसिपी पसंद आए तो आप हमारे चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें अब हमारी मुलाकात होगी अगली वीडियो में तब तके लिए अल्ला हाफिज